सर कहां से आए हुआ आप इस अंदोलों के लिए और आप को नहीं है मैं दिली से आई हूँ मैं मन्जू गौतम और मेरा नैशनल लेबल पे एंजियो है नारी शॉया मंत्री चुत्थान जिसकी मैं प्रेशिडेंट और फांडर भी हूँ इस देश के अंदर सेक्ड़ों सालों से बहुजन दलित समाज हमेश्चा पिस्ता हुआ आ रहा इसका उद्धार कब होगा सब इसके उद्धार के लिए जो हम मंचों पे जो राजनेता है जो भी संग्धन के लोग हैं वो जब हम भासन देते हैं वो लोग तो सब कहते हैं 85% और उसमें जब तक वो 85% एकटा नहीं होगा एक जगे एकटा नहीं होगा उसके जगे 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 जो नेता बिखरे हुए हैं और वो जब एक मंच पर नहीं आएंगे जहां भी एक मंच पर आने वाली बात होती है तो नेताओं में बिखराब होता है तो कोई संत्र इस पर आना पड़ेगा क्या नई पार्टी बनाने की कोई आशकता नहीं है क्योंकि अगर बाबा साब अमेटगर जी के बाद जो बाबा साब अमेटगर जी ने इस देश को दिया बाबा साब ने जो भारते समिधान दिया और भारते समिधान से एक जो बाबा साब ने का कि सि पर अपना अंदुलन किया और उन्होंने अपनी सरकारी नौकरी छोड़ करके उन्होंने अपना त्याग करके उन्होंने समाज को इखटा करने का काम किया उसके बाद में मानिवर कासी राम जी के बाद में मानिवर कासी राम जी ने बहन जी कुमारी मायावती जी को इस देश जिन लोगों ना बहुजन समाज के लिए त्याग किया है चाहे तो साबत्रिवाई फूले हैं चाहे जोतिवारा फूले हैं और बावा साब अम्मेट करें उनको उनकी विचार धारा को उन्होंने सब के सामने बहन जी ने लाने का काम किया है और एक नई पहचान दिलाई है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले